हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study I S N P C S पे। और यहाँ पे हम अपनी पहल को आज से शुरू करते हैं। तो देख लेते हैं, सबसे पहले देखिए जो भी अभी तक एग्ज़ाम्स हुए हैं उसमें देखा गया है बेसिक्स से सारी चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको हम डेली प्रैक्टिस करवाएं, डेली बेसिस पे ये रहेगा और आपका काम ये है कि आप डेली इसे देखें और प्रैक्टिस करें, ठीक है। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ये आपने सुना होगा। आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो नहीं हो पाएगा। मैं ये बताना चाह रही हूँ कि बेसिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, बेसिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस डेली करेंगे तभी बेसिक क्लियर होगा और तभी आप एक सब्जेक्ट को दूसरे से लिंक करके पढ़ पाएंगे। तो सबसे पहले हम शुरू कर रहे हैं बिल्कुल बेसिक से। बेसिक से शुरू करने के लिए हम यहाँ पे करने वाले हैं P V PYQS यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो पुराने सेट आए हुए हैं उन्हीं में से हम बेसिक्स निकालेंगे। और देखिए ट्रेंड भी यही चल रहा है, मैं आपको प्रूफ कर दूंगी बाद में, ठीक है। तो अभी आपको एक काम हमारे लिए ज़रूर करना है, हम आपके लिए इतनी सारी चीज़ें कर रहे हैं, आप भी थोड़ा सा हमारे लिए हेल्प करिए जिससे कि हमें मोटिवेशन मिले, ठीक है। हमें मोटिवेशन मिलेगा, हम उतना अच्छा काम आपके लिए करेंगे। तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ये आप ज़रूर करिएगा। जो लोग ऐसे हैं जो कोचिंग नहीं जा सकते हैं उन लोगों के लिए हमारी पहल बहुत कारगर रहेगी। अगर आप पढ़ रहे हैं पहले से कहीं से तो बहुत अच्छा है, अगर आपने पहले से सेट करे हुए हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे एड ऑन सीखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे मैं जो बताने वाली हूँ वो चीज़ें आपको पहले आपने इस पॉइंट ऑफ व्यू से शायद पेपर सॉल्व नहीं किया होगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पे 2004 का पेपर देख रहे हैं, ठीक है गाइस। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करते करते आपको मैं चीज़ें बताती आऊँगी, आपको खुद समझ में आता जाएगा कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। बेसिक्स में भी यही प्रॉब्लम आती है। आप अभी भी जो पेपर करें हैं सभी क्वेश्चन टफ नहीं थे, हंड्रेड परसेंट कोई पेपर टफ नहीं आया था, ठीक है। तो मैं बताती हूँ कि किस तरीके से पेपर को सॉल्व करते हैं। तो जैसे सबसे पहला क्वेश्चन हम पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका विचार विमर्श। मैं जूम कर देती हूँ, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन करके देखते हैं। विचार विमर्श विधि का उपयोग किया जा सकता है, तो मैंने यहाँ पे हाईलाइट पहले से किया हुआ है, ठीक है। विचार विमर्श, तो आपको ये ध्यान देना है क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। ये पूछ रहा है विचार विमर्श विधि का उपयोग कहाँ होता है। प्रकरण बहुत कठिन हो, प्रकरण सरल हो, कठिन हो या सभी। तो गाइस यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा विचार विमर्श जो है, जो आप विचार विमर्श वाली विधि का उपयोग करते हैं वो उपयुक्त सभी में करते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑल सही हो जाएगा। मैक्सिमम लोगों में इसमें इस, इसके अंदर ए कर दिया था, ठीक है। तो इसका ए नहीं, इसका जो आपका सही होगा वो डी वाला सही होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट देख देख लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण सहायक सामग्री है, ठीक है। तो शिक्षण सहायक सामग्री है ना, अब शिक्षण के लिए जो सहायक सामग्री है वो कौन सी है। तो क्या आप अगर इसमें कॉमन सेंस देखिए, बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो कॉमन सेंस बेस होते हैं जिसमें कि हम लॉजिक ढूंढते रह जाते हैं और वो गलत हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप ये ध्यान रख, रख के चलिएगा, ये केवल प्रैक्टिस से ही आ सकता है गाइज। ये कहने से मैं एक बार कह दूँ आपको समझ आ जाएगा, ऐसा नहीं है। समझ तो सबको आता है बट प्रैक्टिस में नहीं आता है, ठीक है। तो प्रैक्टिस डेली करनी है। अब यहाँ पे देखिए इसका कोई मतलब बन रहा है हवा महल का कार्यकारी प्रतिमान, ठीक है। क्या ये आपके शिक्षण में किसी तरह से हेल्प करेगा? टेप रिकॉर्डर, ठीक है, sixteen M M film projector या उपयुक्त सभी, ठीक है। तो अब इसके हम अंदर देख सकते हैं, एक तो आपका Sixteen M M film projector, देखिए एक्चुअली ये जो paper set है वो पुराना है, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे टेप रिकॉर्डर हो रहा है, ठीक है। तो टेप रिकॉर्डर अगर हम देखें तो टेप रिकॉर्डर रिकॉर्ड करके यूज़ करा जा सकता है, ठीक है। और फिल्म प्रोजेक्टर उस समय इतने ज़्यादा यूज़ में नहीं थे और sixteen M M film projector है, ठीक है। लेकिन आज की डेट में अगर एड ऑन में आ जाए तो प्रोजेक्टर भी गाइज उसके अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आपका होमवर्क ये रहेगा, आप प्रोजेक्टर इस समय कौन से वाले यूज़ हो रहे हैं उसके बारे में ज़रूर लिखिएगा, इससे आपकी थोड़ी IT की जो नॉलेज है वो अपग्रेड हो जाएगी। इसके साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो शिक्षण, ठीक है, पढ़ना आपको इसी तरीके से है कि इसमें मेन जो टॉपिक लिखा हुआ है उसे हाईलाइटेड दिमाग में रखिएगा, वहाँ तो हाईलाइट नहीं कर सकते हैं लेकिन ध्यान रखिएगा पूछा क्या है, शिक्षण का मुख्य उद्देश्य पूछा है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स पूछे गए हैं, ओके। तो ऑब्जेक्टिव्स शिक्षण के क्या रहेंगे, एक तो रहेगा कि क्या केवल तर्क शक्ति का विकास करने के लिए शिक्षण किया जाता है, टीचिंग करी जाती है, या फिर चिंतन का विकास करने के लिए। तो क्या केवल तर्क शक्ति के लिए ही होता है या केवल चिंतन के लिए ही विकास कर, चिंतन का विकास करने के लिए होता है? तो देखिए जो भी शिक्षण या टीचिंग करी जाती है वो करी जाती है तर्क शक्ति का विकास करने के लिए, यानी आप किसी से तर्क कर सकें, लॉजिकल वे में तर्क कर सकें, है ना, उसके कुछ बेस हो, ऐसा ना हो कि ऐसे ही मतलब फालतू ही में ही कर रहे हैं, उसके पीछे कोई बेस ना हो। तो शिक्षण क्यों होता है? शिक्षण होता है एक तो कोई भी आप कभी भी टीचिंग करेंगे एज मतलब स्कूल लेवल पे देख लें या प्रोफेसर हैं आप कॉलेज लेवल पे, तो क्या चाहेंगे आपके जो स्टूडेंट हैं वो लॉजिकल आपसे आर्ग्यूमेंट करें, ठीक है, जो तर्क शक्ति उनकी होगी वो डेवलप होगी आपके पढ़ाने से, वो बातों के बारे में आपसे डिस्कस करेंगे, है ना, लॉजिकल वे में। और चिंतन का विकास यानी कि वो क्या करें, उस पर चिंतन भी करें, तो दोनों ही डेवलप होंगे, ठीक है। तो शिक्षण का सबसे बड़ा उद्देश्य ये होता है। ये कई बार घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया, अगर आपकी इसकी कमांड आ जाएगी ना तो आप इस तरह के कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, शिक्षण की गुणवत्ता प्रदर्शित होती है, शिक्षण की गुणवत्ता प्रदर्शित होती है, तो किससे इसकी जो क्वालिटी है शिक्षण की वो दिखेगी, है ना। तो इसमें देख लेते हैं कक्षा में छात्रों की उपस्थिति से। हाँ भाई, कक्षा के अंदर अगर दो बच्चे बैठे हैं तो टीचर अच्छा नहीं है ऐसा बोलेंगे क्या, या सौ बच्चे बैठे हैं तो ऐसा बोल देंगे कि टीचर की पढ़ाने की क्वालिटी बहुत अच्छी है, नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। छात्रों की उत्तीर्ण प्रतिशत से क्या केवल मार्क्स ही मतलब ये वैलिडेट करेंगे कि टीचर बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हैं, तो ये भी गलत है। छात्रों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों की गुणवत्ता से, ठीक है, या फिर कक्षा में शांति बनाए रखने की अवधि से, ठीक है, ये डिसिप्लिन के लिए हो सकता है, लेकिन यहाँ पे जो आंसर सही होगा वो ये वाला होगा। मैं केवल आपको प्रैक्टिस नहीं करा रही हूँ, आपको ये भी बता रही हूँ कि आपको क्वेश्चन पढ़ना किस तरीके से है और करना कैसे है सॉल्व, ठीक है। तो यहाँ पे जो गुणवत्ता वाली जो बात करी गई है वो किससे दिख रही है, आपको भी समझ आ रहा होगा कि प्रश्नों की गुणवत्ता से जब बच्चे किसी किसी बारे में क्वेरी कर रहे हैं तो उनका लेवल ऑफ आस्किंग क्या है, किस तरह के क्वेश्चन किस तरह से वो पूछ रहे हैं उन चीज़ों को, ठीक है। जबकि यहाँ पे उत्तीर्ण और उपस्थिति से कोई मतलब था ही नहीं, ये तो आप डायरेक्ट काट सकते थे, ठीक है। और शांति बनाए रखना ये तो एक डिसिप्लिन वाली बात हो गई। यहाँ पे टीचिंग का कोई क्वालिटी नहीं दिख रहा है ना, आप सारे टाइम बच्चों को शांत थोड़ी कर सकते हैं, आप क्लास में डिस्कस भी तो करते हैं, ठीक है, ग्रुप डिस्कशन भी करवा सकते हैं, तो ऐसा थोड़ी कहेंगे कि शोर हो रहा है क्लास में, तो इस, इसका कोई मतलब नहीं था शांति का, ठीक है। तो इसमें सी हो जाएगा आपका करेक्ट। नेक्स्ट अगर हम देख ले तो वर्तमान वार्षिक परीक्षा प्रणाली, तो वर्तमान की अब ये 2004 के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो उस समय रटंत विद्या का सबसे ज़्यादा था, जबकि अभी तो स्टूडेंट सेंटर बनाने की पूरी पूरी कोशिश करी जा रही है, ठीक है, इसमें कि ग्रेड भी आ चुकी हैं, सीजीपीए वगैरह, तो काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। अभी अगर देख लें हम तो एक महाविद्यालय अपने शोध करते शोधार्थियों को सामाजिक विज्ञान एवं सांख्यिकी पैकेज की प्रयोग विधि में प्रशिक्षित करना चाहता है, तो उसे आयोजित करना चाहिए। इसके लिए उसे क्या करना पड़ेगा? देखिए, एक महाविद्यालय है, है ना, और वो अपने शोध शोधार्थी हैं, जो उसके जो रिसर्चर्स हैं, उनको सामाजिक विज्ञान के लिए सांख्यिकी पैकेज की प्रयोग विधि में क्या करना चाहता है, प्रशिक्षित करना चाहता है। तो इसके लिए आपका जो हो जाएगा, अब इसके अंदर हम एक चीज़ देखते हैं, क्या वो सम्मेलन करके प्रशिक्षित कर सकता है? नहीं। संगोष्ठी? नहीं, संगोष्ठी में नहीं होगा, ठीक है। कार्यशाला या लेक्चर? तो देखिए लेक्चर तो किसी सब्जेक्ट के पर्टिकुलर टॉपिक के लिए होता है, जबकि यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कार्यशाला, ठीक है। इसके थ्रू वो क्या कर सकता है, उनको प्रशिक्षित कर सकता है प्रयोग विधि में। इसके बाद अगर हम देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा गुण नहीं है। अब ये बात हो रही है गुण के बारे में। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे सभी ऑप्शन में शोध है, तो आप ये मान के चलिएगा कि ये शोध के बारे में बात हो रही है। तो शोध के गुण के बारे में, शोध व्यवस्थित होती है, शोध प्रक्रिया नहीं है, समस्या परक होती है, शोध निष्क्रिय नहीं होती है। अब यहाँ पे नहीं है पूछा गया है, अगर आप क्वेश्चन ठीक से पढ़ेंगे तभी हो पाएगा। तो शोध प्रक्रिया नहीं है, तो क्या ये उसका कोई गुण बताया जा रहा है? शोध व्यवस्थित होती है, ये बात सही है, समस्या परक होती है, ये भी सही है, निष्क्रिय नहीं होती है, ये भी सही है, बट क्या शोध प्रक्रिया नहीं होती है? तो रिसर्च तो अपने आप में एक प्रोसेस है। अब यहाँ पे ये कोई गुण नहीं दिया है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, जबकि इसमें गलत ही पूछा था। ऐसे क्वेश्चन अभी भी इस बार भी जो सेट जैसे देखे गए हैं मॉर्निंग इवनिंग के, तो उसमें भी बहुत सारे पेपर में ऐसा हुआ है कि आते हुए क्वेश्चन गलत हुए हैं, तो वो उसका कारण यही है कि प्रैक्टिस नहीं होती है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा कथन सही है, ठीक है, कौन सा कथन सही है, तो यहाँ देख लेते हैं। आविष्कार अनुसंधान होते हैं, या अनुसंधान आविष्कार मुखी होते हैं, या आविष्कार और अनुसंधान संबंधित होते हैं, या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। पहली बात तो यहाँ पे हम देख लेते हैं जो क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, कथन सही पूछा है, अगर गलत पूछा होता तो एक बात आपको दिख रही होगी काफ़ी सारे इसमें गलत भी हैं, ठीक है। तो इसका ये वाला सही हो जाएगा, जो अनुसंधान होते हैं वो आविष्कार मुखी होते हैं, ठीक है।
इसके बाद में नेक्स्ट वाला जो आएगा आपका, कौन सा कथन सही है, फिर देखिए यहाँ पे सही पूछा गया है। शोध में उद्देश्यों का प्रश्नाकार में कहा जाता है, शोध में उद्देश्यों को कथनाकार में कहा जाता है, उद्देश्यों को शोध ग्रंथ के प्रथम अध्याय में कहा जाता है, या उपयुक्त सभी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर क्लियर हो जाएंगी। तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये हो जाएगा आपका मैचिंग के लिए ए एंड बी, ऐतिहासिक विधि, सर्वेक्षण विधि, दार्शनिक विधि या प्रयोग विधि। ठीक है, तो इसमें हम देख लेते हैं ऐतिहासिक विधि कौन सी है, सर्वेक्षण विधि कौन सी है और दार्शनिक विधि कौन सी है। ठीक है, इस तरीके से ये सारी विधि हम देख लेते हैं इसमें। और इसका देखिए यहाँ पे नीचे देखेंगे अगर आप तो ये मैचिंग है, है ना। तो मैच द फॉलोइंग में देखा जाए तो यहाँ पे दोनों चीज़ें दी हुई हैं। आप अगर थोड़ा सा भी इसमें एक को भी मिलाते हैं तो आपको यहाँ पे कंफ्यूजन क्लियर हो जाता। ठीक है, तो हम देख लेते हैं इसके अंदर। देखिए मैं बताती हूँ आपको, जैसे सपोज अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो अगर आपको ये पता था, सॉरी, अगर आपको ये पता था कि ऐतिहासिक विधि क्या है, अब कोई भी ऐतिहासिक चीज़ तो ऐतिहासिक विधि जो होगी वो पुरानी चीज़ों के ऊपर होगी, तो इसका मतलब इसका तो सीधे सीधे ही हो गया। अब अगर हमें ये मालूम है तो हम नीचे देखते हैं मैच करके, अगर एक ऑप्शन आता है तो होगा कि नहीं होगा। अब देखिए यहाँ सभी में वन ही है, अगर नहीं भी आता तो तब भी आपको पता पड़ जाएगा। ठीक है, इस बिहाफ पे आप अगर नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले में देखें तो नेक्स्ट के लिए आपको सर्वेक्षण विधि कौन सी है, सर्वेक्षण क्या होगी, तो सर्वेक्षण विधि के अंदर अगर हम देखें तो आपका सर्वेक्षण विधि जो हो जाएगा वो सर्वेक्षण आप किस चीज़ के लिए करेंगे, क्या पुरानी चीज़ों के लिए करेंगे, नहीं। तो सर्वेक्षण विधि के अंदर अगर हम देखें तो सर्वेक्षण विधि में आपका हो जाएगा वर्तमान घटनाएं। ठीक है, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको वन एंड थ्री इसी ऑप्शन में दिख रहा है, बाकी किसी के अंदर भी वन एंड थ्री नहीं है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, one three two and five. ठीक है, एक इसके अंदर एक्स्ट्रा भी दिया हुआ है, इस तरीके का भी आ जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो आप इसको वन से मिलाएंगे, इसको थ्री से मिलाएंगे। ठीक है, और इस तरीके से आपका दार्शनिक विधि जो है वो हो जाएगा, ये देखिए ये हो जाएगा आपका दार्शनिक विधि दूरदृष्टि से, और प्रयोग विधि जो होगा आपका वो हो जाएगा भविष्य की कार्यवाही से। ठीक है, इस तरीके से आप इसे मैच कर सकते हैं। मैच द फॉलोइंग में कई बार ऐसा होता है कि एक ऑप्शन अगर आपको आता है तो पूरा सही हो जाता है, तो ये देख लिया करिए, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है कि आप सारे के सारे चार या पांच उसमें दिए रहते हैं तो आप सभी को मैच मत करिए। ठीक है, उसके बाद में आपको मैं दिखाना चाह रही थी यहाँ पे, एक सेकेंड, ये देखिए। अब कई बच्चे क्या करते हैं ना कि आरसी को छोड़ देते हैं। मेरा कहना यह है कि आरसी को बिल्कुल मत छोड़िए, क्योंकि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो होता है आपका बहुत ही ईजी होता है, लेकिन हम उसे देख करके थोड़ा सा सोचते हैं कि नहीं ये हो नहीं पाएगा। देखिए इसमें दिया हुआ क्वेश्चन क्या है, मैं जूम कर देती हूँ।
ये फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए शांति निकेतन स्कूल दिन की शुरुआत कैसे करता है। अब आपको कोई लॉजिक नहीं लगाना है, आप किसी शांति को नहीं जानते हैं, ठीक है, जो भी है, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ है, भले ही वो सो, मतलब सोशल लाइफ के ऊपर ही क्यों ना दिया हो। बहुत इस तरीके के पैसेजेस आजकल आ रहे हैं जो मतलब एनवायरनमेंट से या लाइफ साइकिल से जुड़े हुए हैं, तो बच्चे क्या है उसमें लॉजिक लगा देते हैं कि चलो पैराग्राफ नहीं पढ़ रहे हम खुद ही कर लेते हैं। नहीं, आपको पैराग्राफ के अकॉर्डिंग ही करना है, ठीक है, इसलिए ये पैरा दिया होता है। तो अब क्या करना है, शांति निकेतन स्कूल दिन की शुरुआत कैसे करता है। अब अपने को केवल ये लाइन ध्यान रखनी है, शांति निकेतन इधर स्कूल दिन की शुरुआत। अब हम ढूंढते हैं पैसेज में किधर है ये चीज़, ठीक है। अब ये पहला क्वेश्चन था ना, तो ये फर्स्ट नंबर पे ही आएगा, ठीक है। ये देखिए, अगर हम इसके अंदर देखें, सॉरी, देखिए अब इसके अंदर ये दिख रहा है आपको, मैंने पहले मार्क करा हुआ है, हर रोज शांति निकेतन स्कूल की दिनचर्या सरस्वती वंदना के साथ शुरू होती है, ठीक है। तो क्या हो रही है, दिनचर्या सरस्वती वंदना से शुरू हो रही है। तो यहाँ पे जब हम आंसर देंगे, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, सरस्वती वंदना से, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा आपका सरस्वती वंदना। सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम आई आपको? कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप इससे क्वेश्चन को पढ़ते हैं और उसके बाद में आप देख लेते हैं ये कहाँ पे है, तो ये पहले जब भी कोई पैराग्राफ होगा उसके शुरू में ही होगा, ठीक है। अब दूसरा वाला ऑब्वियसली उसके बाद ही होगा। तो इसमें देखिए विषय का नाम बताइए जिसे अधिकतर विद्यार्थी पसंद करते हैं, ठीक है। क्या करना है, विषय का नाम बताना है जिसे विद्यार्थी पसंद करते हैं अधिकतर। अब विद्यार्थी, अब आप तो लॉजिक मत लगाइएगा अपना कि हिंदी पसंद करते हैं अंग्रेजी पसंद करते हैं, नहीं, पैराग्राफ में दिया वही करना है। तो देख लेते हैं हम पैराग्राफ में क्या दिया हुआ था। ये देखिए, छात्रों का पसंदीदा विषय संस्कृत है। क्या दिया हुआ है, कई छात्रों का पसंदीदा विषय संस्कृत है, ठीक है। अब हो सकता था उस क्वेश्चन को देख के आप जर्नल लॉजिक लगा देते, लॉजिक लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, कॉम्प्रिहेंशंस हैं, ठीक है। इसमें जो यहाँ पे लिखे हुए हैं उसमें उसी पैराग्राफ के अंदर ही आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये आंसर आपका हो जाएगा संस्कृत। देख लेते हैं, देखिए तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, संस्कृत हो जाएगा, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंगों के समय स्कूल को किसने बचाया। देखिए दंगों के समय स्कूल को किसने बचाया, तो अब इसके अंदर ऑप्शन दिए हुए हैं, स्थानीय मुसलमानों ने, हिंदुओं ने, राजनीतिज्ञों ने या ईसाइयों ने। अब ऑब्वियसली पैराग्राफ के अकॉर्डिंग आप ये काट सकते हैं, ठीक है। वैसे तो मैं कहूँगी कि आप पैराग्राफ को देख लीजिए। तो दंगों के समय किसने बचाया था स्कूल को, तो हम देख लेते हैं।
ये देख लिए, ये यहाँ पे ये हुआ है, हमने स्थानीय मुसलमानों के प्यार और स्नेह के चलते स्कूल को कभी भी इस इलाके से बाहर ले जाने के बारे में नहीं सोचा। तो ये वाली जो स्थानीय मुसलमान है, ये यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। देखिए दिया हुआ था ना, ठीक है, तो इस तरीके से ये हो जाएगा। दूसरा है आपका ये फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्टीन्थ वाला, संस्कृत का अध्यापक कौन है? ठीक है, अब यहाँ पे हमें संस्कृत का अध्यापक देखना है। तो देखिए जो अभी हमने आंसर निकाला था ऑब्वियसली उसके नीचे से स्टार्ट करना है, पीछे से मत जाइएगा, टाइम वेस्ट होता है। तो इस पैराग्राफ में तो नहीं है, हकीकत तो ये है। इसके बाद में हम नीचे पढ़ लेते हैं। देखिए ये रहा, केवल एक ही मुसलमान है, हुसैना मंसूरी, जो संस्कृत पढ़ाती हैं। ठीक है, तो ये हुसैना मंसूरी इसमें क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ये देखिए दिया हुआ है, ठीक है, ये आंसर हो गया इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से, सांप्रदायिक दंगों के बावजूद आशा की किरण क्या है? तो इसमें ऊपर देखें अगर, तो हमने यहाँ तक कर लिया था, तो अब इसके नीचे से हम लोग ढूंढेंगे कि इसमें आशा की किरण, दंगों के बाद भी आशा की किरण बता रहे हैं, तो देख लेते हैं। ये देखिए, समुदायों के सारे उकसावे के बावजूद हिंदू मुसलमान परस्पर सम्मान के साथ एक दूसरे के साथ रह सकते हैं। तो ये आशा की किरण, ये देखिए ये लिखी हुई लाइन आशा की किरण है, है ना, ऐसा करके इसके अंदर ये वाला आंसर भी मिल जाएगा। अब इसमें ऑप्शन भी ऐसे दिए हुए थे जो डायरेक्टली आप काट सकते थे, हिंदू मुसलमान साथ साथ रह सकते हैं, केवल हिंदू रह सकते हैं, केवल मुसलमान रह सकते हैं। ठीक है, तो ये वाला आपका हिंदू और मुसलमान साथ साथ रह सकते हैं। ठीक है, लेकिन फिर भी मैं यही राय दूंगी कि आप लॉजिक बिल्कुल मत लगाइएगा, जो भी पैराग्राफ में दिया है वही करिएगा, क्योंकि आजकल जो पैराग्राफ है वो बिल्कुल डिफरेंट आ रहे हैं। लेकिन प्रैक्टिस तो आप ईजी से ही करिए, मैंने पहले भी बताया था। इसके बाद में ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये मैच द फॉलोइंग है, इसमें विशिष्ट महिलाएं और उनके कार्य क्षेत्र दिए हुए हैं। ठीक है, तो झुम्पा लाहिरी, बरखा दत्त, अपूर्ण सेन एंड स्मिता पाटिल। तो इसको मैच करना था। ठीक है, इसका मैच मैं बता देती हूँ। इसके अंदर मैच द फॉलोइंग में आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ए का टू बी का वन। ठीक है, अगर आपको इतना भी पता था तो भी आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। ए का टू हो जाएगा, उपन्यासकार है झुम्पा लाहिरी, बहुत फेमस। और अगर बरखा दत्त देखें तो इनका क्या हो जाएगा, पत्रकार हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आप स्मिता पाटिल भी देख सकते थे। ठीक है, इनका क्या हो जाएगा, आपका सिनेमा कलाकार हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को मैच द फॉलोइंग में देख लेते हैं, एक ऑप्शन या दो ऑप्शन से ही क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हमें ध्यान देना होता है, सुमेलित नहीं है पूछा है, तो आज तक क्या है, ट्वेंटी फोर आवर चलने वाला समाचार चैनल है, सबको पता है। एफएम स्टेशन क्या है, रेडियो है। ठीक है, अब नेशनल ज्योग्राफिक चैनल टेलीविज़न है या वीर सांघवी इंडिया टुडे, तो इन इन दोनों में से देखना है। ठीक है, तो इसमें जो आपका नहीं सम्मिलित हो जाएगा वो डी हो जाएगा सेवनटीन का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में टेलीविज़न का सबसे पुराना सोप ओपेरा। अब देखिए ये उस समय के हिसाब से है, ठीक है, इसमें हम लोग था, इसे छोड़ देते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। कौन सा सैटेलाइट, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन से आप ये ध्यान रखिएगा कि बहुत ही इजी क्वेश्चन भी आते हैं, ऐसा नहीं है कि हर क्वेश्चन ही टफ आता है। कौन सा सैटेलाइट चैनल इस प्रकार, इस प्रचार वाक्य का प्रयोग करता है, जानना ही सब कुछ है, ठीक है। अब जानना ही सब कुछ है, ये किसका पंच लाइन है, इस तरीके के पहले क्वेश्चन आते थे, अब तो नहीं आएंगे। तो इसका जो है वो बीबीसी वर्ल्ड है। टेलीविज़न पर सर्वप्रथम भारत में बनाया गया बच्चों का चैनल कौन सा, ठीक है। तो इसमें अगर देखा जाए तो ये था 2004 के अकॉर्डिंग, तो यूनाइटेड होम एंटरटेनमेंट का हंगामा टीवी, ठीक है, सबसे पहला। अब इसके अंदर देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन है ना, तो सबसे पहले आप लोग इसे स्किप मार देते हैं। देखो जो इजी होता है उसे टाइम बियॉन्ड सॉल्व कर लिया करो। बी और जी में डिफरेंस देख लो, जी और एल में देख लो। बी से क्या हो रहा है, B C D E F, ठीक है, यानी कि यहाँ क्या हो गया, फोर प्लस हो गया है, ठीक है, तो जी आ गया। उसके बाद में जी के बाद देख लेते हैं G H I J K, okay, फिर फोर प्लस हो रहा है, यानी यही पैटर्न चल रहा है। यहाँ पे एल आ गया, एल के आगे देख लेते हैं एम एन ओ पी, तो इसके बाद क्या आएगा, क्यू आएगा ना, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग, यानी फोर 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 प्लस हो रहे हैं, तो फोर प्लस हो गया तो क्या हो गया, क्यू आ गया। और यहाँ पे क्यू वाला ओनली एक ही दिया हुआ है, यहाँ पे क्यू है, इसका मतलब हमें नेक्स्ट चेक करने की भी जरूरत नहीं है, आंसर मिल गया हमको, ठीक है। बहुत सिंपल होता है, आप इसे स्किप कर देंगे और एंड में आपको टेंशन हो जाएगी, टाइम चला जाएगा, फिर आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो जैसे ईजी क्वेश्चन दिखता है आप सॉल्व कर लीजिए, अगर नहीं हो पा रहा है तो स्किप करिए, लेकिन सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। छोड़ना कोई वो नहीं है, क्योंकि आपको एंड में टेंशन ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं लास्ट में, तो जो जो हो सकता है उसे कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ब्लड का कूट है 24113 और ब्रस्ट का कूट है 20678, रोबस्ट का क्या होगा। अब बच्चे इसे भी छोड़ देते हैं, देखिए कितना ईजी है, मैं अभी बताती हूँ आपको। देखिए यहाँ लिखा हुआ ब्लड का कूट, ठीक है, तो ये जो ब्लड का जो नंबर दिया हुआ है, मैं इस नंबर को क्लियर कर देती हूँ एक सेकेंड। देखिए ये लिखा हुआ है थ्री लिखा हुआ है, ठीक है, two four four two, sorry ये लिखा है टू फोर वन वन थ्री, ठीक है, और इसका तो दिख ही रहा है क्लियर, ठीक है, यानी कि लास्ट में क्या है, ये थ्री है, टू फोर वन वन थ्री। अब एक चीज़ मैं बताऊं आपको, यहाँ पे क्या पूछा गया, रोबस्ट पूछा गया है ना, तो देखिए बी तो इसमें भी दिख रहा है मुझे, बी इसमें भी दिख रहा है और बी यहाँ भी दिख रहा है, ठीक है। सिंपल सुनिएगा ध्यान से मैं क्या कर रही हूँ। बी का क्या नंबर दिया है, टू दिया है। बी का यहाँ पे इस वाले में बी का नंबर क्या दिया है, टू दिया है, यानी बी के लिए जो नंबर है वो क्या है, टू है। समझ रहे हैं आप लोग, बी का नंबर क्या है, टू है। अब यहाँ पे बी तीसरे नंबर पे है, तो यहाँ क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए ना। यहाँ तीसरे नंबर पे टू नहीं है, काट दो। यहाँ तीसरे नंबर पे टू नहीं है, काट दो।
यहाँ तीसरे नंबर पे टू है और यहाँ तीसरे नंबर पे टू नहीं है, काट दो। इट मीन ये वाला आंसर बिल्कुल सही होगा। टाइम लगा क्या? नहीं लगा ना। तो इसी तरीके से आपको टाइम सेविंग करनी है और क्वेश्चन करते जाने हैं गाइस, छोड़ते नहीं जाने हैं। छोड़ते छोड़ते मैंने बहुत सारे बच्चे देखे हैं जो इतनी बड़ी लिस्ट बना लेते हैं और एंड में फिर वो आते हुए भी गलत हो जाता है, अरे ये आता तो था बट गलत हो गया टाइम की वजह से। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आप जल्दी जल्दी कर सकते हैं। कितना सेकंड लगा मुझे वो तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, इसलिए टाइम लग रहा है यहाँ पे। आप खुद से करना, आपको पता पड़ जाएगा। इन तरीके के क्वेश्चन में यही तरीका होता है। अगर आप यहाँ पे कोई वर्ड देखें और यहाँ देखें और यहाँ भी देख रहे हैं तो उसी का नंबर ढूंढ लीजिए, ठीक है, आंसर आ जाएगा। तो डायरेक्ट आपका आंसर क्या हो गया, ये हो गया, ठीक है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, सॉल्व भी हो गया। एक थैली में एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसा। अब इस क्वेश्चन को देख के तो बिल्कुल ही बच्चे हाथ छोड़ देते कि नहीं ये तो हमें आती नहीं है, हम इसे करेंगे नहीं, एंड में देखेंगे। एंड में भी गलत होता है, मुझे मालूम है। तो इसको देखिए बहुत सिंपल है, मैं अभी ऐसे बता रही हूँ, आप ये समझ लीजिए, बहुत सिंपल है, ठीक है। यहाँ बोला है एक थैली में क्या है, एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे की सिक्कों की संख्या बराबर है। यदि थैली में कुल पैंतीस रुपये हैं तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या क्या है, ठीक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है, बहुत सिंपली जवाब दे देते हैं। देखिए अब ये बोल रहा है कि संख्या बराबर है, ठीक है। दो तरीके से बता रही हूँ, एक तो ट्रिक बता रही हूँ, एक वैसे ही बता दूंगी कि इजीली सॉल्व हो जाएगा। संख्या बराबर बोल दी उसने, आप समझ रहे हैं बात, रुपए बता दिए, संख्या बराबर बोल दी, तो उसने बोला है कि प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या क्या है ये बताओ। अब एक बता, एक बात बताओ, यह चार ही तो ऑप्शन दिए हैं, चार ही ऑप्शन दिए हैं ना, और ऑप्शनल पेपर है आपका, आपको ऐसा तो है नहीं कि वहाँ सॉल्व करके ही दिखाना था, करके दिखाना था क्या किसी को, नहीं करके दिखाना था ना, तो फिर क्या प्रॉब्लम है, कर लो। अब मान लो कि अगर मैं मान लूँ पंद्रह रुपये के पंद्रह सिक्के हैं सभी के, है ना, तो टोटल तो पैंतीस आना चाहिए, यही तो मतलब है। अगर यहाँ ऑप्शन दिया है तो इसका मतलब क्या है, ये सिक्कों की संख्या है, क्वांटिटी है उनकी, ठीक है, क्यू टी वाई है, क्वांटिटी है। अब हम मान लें कि पंद्रह हैं, अगर, अगर मैं पंद्रह मान लूँ तो इससे तो ये फिफ्टीन रुपीज़ हो गया, और अगर पचास पैसे के पंद्रह सिक्के हो गए, ठीक है, तो कितने रुपए हो जाएंगे, ये साढ़े सात रुपये हो जाएंगे। आप नॉर्मली सोचो ना, जैसे आप हिसाब करते हो उस तरीके से सोचो। फिफ्टी पैसे हैं, है ना, पचास पैसे हैं, तो पंद्रह सिक्के होंगे तो पचास पैसे के कितने हो गए, तो पंद्रह का आधा कर दो भाई, पचास पैसे के सिक्के है ना, तो इसका आधा करोगे तो कितना हो जाएगा, साढ़े सात रुपये नहीं हो जाएगा, आगे समझ में। तो इसके कितने हो गए, पंद्रह हो गए, इसके साढ़े सात हो गए। देखना अभी पच्चीस पैसे के कितने हो जाएंगे, तो ये क्या हो गया, फोर्थ पार्ट हो गया ना, तो पंद्रह, अब इसका फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, फोर से डिवाइड करेंगे समझ रहे हो आप, रुपए में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ये कितना हो जाएगा, फोर थ्री का ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व और थ्री बचेगा, पॉइंट लगेगा तो थर्टी हो जाएगा, फोर सेवन, तो ये तीन रुपये सत्तर पैसे के पास हो जाएगा। अगर मैं इनको ऐड करें तो क्या थर्टी फाइव आ रहा है? देख लेते हैं, नहीं आएगा। देखो सेवन और थ्री हो गया टेन और ये twenty five twenty five something आ रहा है, जबकि हमारे पास टोटल सिक्के तो पैंतीस है ना, तो ये फिफ्टीन वाला तो गलत हो गया, ठीक है। मैं समझ रही हूँ इसमें भी टाइम लग रहा है, लेकिन मैं बता रही हूँ कि ट्रिक बोलते हैं ना सब लोग, तो ट्रिक भी देख लो। एटीन से करोगे, ठीक है, तो फिफ्टीन है तो फिफ्टीन से तीन ही तो बढ़ करके एटीन हो रहा है, तो उसका बेस्ट मेथड है आप ट्वेंटी पे आ जाओ, ठीक है, क्योंकि यहाँ राउंड ऑफ में थर्टी फाइव है, एटीन से तो ये राउंड ऑफ आने वाला नहीं है, तो और फिर तीन का ही फ़र्क पड़ेगा, जबकि यहाँ पे अभी हम लोगों ने देखा था कि बहुत डिफरेंस आ रहा है, टेन रुपीज़ समथिंग का डिफरेंस आ रहा था, आ रहा था ना, तो यहाँ पे हम ट्वेंटी से करके देखते हैं, ट्वेंटी से करते हैं। गैस में भी थोड़ा दिमाग तो लगाना ही पड़ता है, ऐसा नहीं है तो तुक्का लगा रहे हो तो उसमें भी ऐसे ही लगा दोगे। ये ट्वेंटी रुपीज़ हो गए सीधे सीधे, फिफ्टी पैसे के अगर ट्वेंटी सिक्के हैं तो कितने रुपये हो गए, टेन रुपीज़ हो गए, क्योंकि अपने को तो टोटल पैंतीस रुपये लेके आना है ना, ठीक है। और यहाँ पे पच्चीस पैसे हैं, ठीक है, और ट्वेंटी सिक्के हैं, तो कर दो, ये ट्वेंटी सिक्के से पच्चीस पैसे कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करोगे तो पाँच रुपये आएगा, ठीक है। अगर पच्चीस पैसे के देखें तो कितने कॉइन होते हैं एक रुपये में, फोर होते हैं, तो ट्वेंटी सिक्के के कितने हो गए, पाँच रुपये हो गए, तो कितना हो गया, थर्टी फाइव रुपीज़ हो गया, यानी कि ये वाला ऑप्शन सही है। ये तो हो गया आपका ट्रिक वाला मेथड, लेकिन इसमें भी आपको थोड़ा सा पहले से प्रैक्टिस होगा तभी कर पाओगे, ये तो हो ही नहीं सकते थे, यही हो सकता था, ठीक है। अब इसके बाद अगर सिंपल मेथड बताऊं मैं तो एक रुपये मतलब वन, ठीक है। इसके बाद में क्या हो गया, ये हो गया फिफ्टी पैसे, फिफ्टी पैसे को हम क्या ले सकते हैं, वन अपॉइंट टू, ठीक है, क्योंकि हम रुपए के हिसाब से कन्वर्ट कर रहे हैं, ओके, क्योंकि यहाँ पैंतीस रुपये दिए हुए हैं, और ट्वेंटी फाइव पैसे के कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट फोर, ठीक है। तो हम देख लेते हैं, अब इसे मान लेते हैं हम एक्स, यानी कुछ सिक्के इसके होंगे, कुछ इसके होंगे, कुछ इसके होंगे, टोटल कितने रुपए बन रहे हैं, इसके रुपए कितने बनने हैं, पैंतीस रुपये बनने हैं, बता देती हूँ। देखिए ये हो गया एक्स, ठीक है, इसे प्लस करो किससे, वन अपॉइंट टू एक्स से, प्लस इसे करो वन अपॉइंट फोर एक्स, कितना आना चाहिए इक्वल्स टू में आपका थर्टी फाइव, ठीक है। बस इसे सॉल्व कर दोगे ना, इसे सॉल्व करते ही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। मैं बता देती हूँ, इसे सॉल्व करोगे आप तो क्या निकल के आएगा, देख लो, इसे सॉल्व करोगे तो आप निकल के आएगा आपका, यहाँ आ जाएगा फोर एक्स, ठीक है, और फिर आएगा आपका टू एक्स, प्लस करोगे एक्स, ओके, और अपॉन में आपका आएगा फोर, ठीक है। एलसीएम तो सॉल्व आप कर ही लोगे, अगर नहीं होता है तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं पूरा सॉल्व कर दूंगी, ठीक है। इसको आप इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो फोर कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे इंटू में, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका इक्वेशन, फिर से बता देती हूँ आपको क्या हो जाएगी। ये हो जाएगी सेवन एक्स इक्वल्स टू आपका थर्टी फाइव इंटू फोर, और एक्स को अगर उधर ले जाएं तो ठीक है, इसको क्या कर देंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका one forty, one forty upon seven, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, यानी कितने कॉइन आ गए आपके ट्वेंटी। ठीक है, दोनों तरीके से मैंने समझा दिया आप लोगों को। अगर फिर भी नहीं समझ में आता है तो मैथ्स की एक अलग वीडियो में बना के डाल दूंगी, उसमें इस तरीके के सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करा दूंगी। ठीक है, तो I hope ये बहुत ही ईजी तरीके से आपको समझ आ गया होगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे पूछा हुआ है एक्स के बारे में, ये पूछा है एक्स, ठीक है, बता देते हैं। अब यहाँ पे सिंपली देखो अगर, तो एक चीज़ टू और फोर में कितना डिफरेंस है, टू का, फिर फोर और इसमें पता नहीं, इसके बाद कितना होगा, तो देख लेते हैं। अगर फोर से हम यहाँ पे नंबर लेके आए थ्री प्लस करके, तो कितना आएगा, ये आ जाएगा सेवन, और सेवन में अगर हम फोर प्लस कर दें, प्लस फोर कर दें तो प्लस फोर कर दें तो कितना हो जाएगा, सेवन के बाद आएगा इलेवन जो कि यहाँ पे है, और इलेवन में अगर हम प्लस फाइव कर दें, ठीक है, क्या कर दें, प्लस फाइव कर दें तो कितना आएगा सिक्सटीन, जो कि यहाँ पे है सिक्सटीन है ऊपर। यानी कि हमारी सीरीज जो है वो बढ़ती जा रही है, टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव, है ना। तो इसका मतलब जो हम लोगों ने अभी सेवन निकाला था वो करेक्ट है। अब देखो, अब सेवन वाला करेक्ट है तो इसका मतलब यहाँ सेवन नहीं है, यहाँ सेवन नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ पे है, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये तरीका होता है पेपर करते वक्त हमें कैसे पिक करने हैं। ठीक है, और इसमें कुछ सेकंड लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसमें कुछ सेकंड्स लगेंगे। मुझे टाइम इसलिए लग रहा है क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ, आपको टाइम नहीं लगेगा। ए का मूल्य पाँच है, बी का मूल्य छः है, सी का मूल्य सात है, डी का मूल्य आठ है। ठीक है, अब ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन अगर आपको पता हो कि ये क्लियर क्या है, मुझे लग रहा है कि मिसप्रिंट है यहाँ पे, क्योंकि इसमें इसका लिंक नहीं दिख रहा है कोई। ठीक है, तो मैंने इसे छोड़ दिया है, बाकी आप मुझे बता दीजिएगा। अब इसमें सत्य देखना है, कौन सा हमेशा सत्य होगा। ठीक है, जो अभी देखो मैं इसको भी रिलेट करके बताऊंगी आगे इस तरीके का क्वेश्चन। ठीक है, जो एज it is है, यानी जिसे उल्टा सीधा कैसे भी लिख लो वो सही आ जाए। ठीक है, अब देखो यहाँ पे सदैव सत्य का मतलब होता है जिसको कैसे भी पढ़ लो वो सत्य हो। लकड़ी का मेज एक मेज होता है। ठीक है, इस समय या तो वर्षा हो रही है या वर्षा नहीं हो रही है, ऐसे छोड़ देते हैं। सूर्य सदैव पूर्व दिशा से उदित होता है। ठीक है, हमेशा ही होता है। चूजा मुर्गी के अंडे से निकलता है, तो चूजा ऑलवेज मुर्गी के अंडे से ही निकलेगा। ठीक है, तो ये करेक्ट हो जाएगा। अब इसमें देख लेते हैं हम कौन कौन से करेक्ट होंगे। ठीक है, तो इसका ए सी डी हो जाएगा आपका। ठीक है, तो इसका आंसर आपका ए सी डी हो जाएगा। ये वाला इसलिए सही नहीं होगा क्योंकि ये हो सकता है कि या तो वर्षा हो रही है या नहीं हो रही है, तो ज़रूरी थोड़ी नहीं है कि वर्षा नहीं हो रही है तो हो सकता है कि वहाँ पे बर्फबारी हो रही हो, कुछ और हो सकता है, लेकिन ये कथन सही नहीं है, इसमें थोड़ा फॉल्ट है, ठीक। तो जो सदैव सत्य थे वो हमने इसमें से ढूंढ लिए और निकाल लिए। तो देखिए लॉजिक से भी क्वेश्चन हो रहे हैं सॉल्व। अब परस्पर विरोधी हैं, ऐसी बात जो खुद ही को क्या कर रही है, खुद ही का विरोध कर रही है, तो उसमें हमें देखना है अधिकतर कवि अहंकारी नहीं होते, अधिकतर कवि विनम्र नहीं होते। अब इसमें आप पढ़ के देखिएगा, आपको भी खुद समझ में आएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी और सी हो जाएगा। अधिकतर कवि विनम्र होते हैं और कुछ कवि अहंकारी होते हैं, ठीक है। तो ये आपस में जो है क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। जो आपका वो वाला है कॉन्ट्राडिक्शन वाले, सब ऑल्टर्न वाले, ये उससे लिंक्ड क्वेश्चन है। और देखिए इस तरह के क्वेश्चन शुरू से ही आ रहे हैं, ठीक है। थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। इसके बाद में पूर्णतः असंभव, ठीक है, जिसकी पॉसिबिलिटी ही नहीं है, तो बहुत सिंपल है, इसमें ढूंढ लेते हैं किसी स्त्री द्वारा अपने पोते को जन्म देना, ठीक है। तो अब इसमें पूर्णतः असंभव बात तो ए मिल गई हमें। किसी मनुष्य द्वारा अपनी अंत्येष्टि में उपस्थित होना, ये भी बिल्कुल ही मतलब कोई अपनी अंत्येष्टि में कभी सम्मिलित नहीं हो सकता, दूसरे की में हो सकते हैं, अपनी में नहीं हो सकते। किसी दिन सूर्य का पूर्व से उदित ना होना, कारों का ईंधन के बिना चलना, ठीक है। तो इसमें जो बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है, किसी दिन सूर्य का, देखिए अब ये कैसे हो सकता है, ठंड में कोहरा छा जाए और पूर्व से नहीं उगे, नहीं दिखे। कारों का ईंधन के बिना चलना, इलेक्ट्रिक कार है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा, ए और बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गलत ढंग है। अब देखिए इसमें जो चीज़ है वो गलत पूछा गया है, ठीक है। हम देख लेते हैं कौन से तर्क दिए गए। घोड़े गाय हैं, गाय भेड़े हैं, सभी घोड़े भेड़े हैं, ठीक है। और इस, अब आप अगर इसको देखेंगे तो ए वाला सही है, ठीक है। अब मैं इनको पढ़ ही नहीं रही हूँ, ठीक है, मैं आपको सॉल्व करने का पैटर्न बता रही हूँ, तो मैं इन्हें पढ़ नहीं रही हूँ। मैंने ए देख लिया कि सही है। अब आप क्या देखते हैं, ऑप्शन देखते हैं आंसर के। यहाँ पे दिया हुआ है ए, तो ए तो सही है ना, इसका मतलब गलत तो नहीं हो सकता, ये भी गलत नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, इसका मतलब सी वाला होगा, ठीक है। और इसका आंसर यही है। अगर ए सही दिया है और वहाँ पूछा है गलत बताना है, क्या करना था, गलत बताना था, तो जहाँ जहाँ ए है उस उस ऑप्शन को काट दो, ठीक है। बाकी आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं। इसके बाद में देख लें, कथन एक ही बात कहते हैं। अब इसमें आपको ये ढूंढना था कि कौन से ऐसे ऑप्शन है जो एक ही तरीके की बात बोल रहे हैं। देखिए, मैं चतुर हूँ, मैं चतुर हूँ, मेरा बेटा चतुर है, मेरा भाई चतुर है, मेरा भाई चतुर है, मेरा इकलौता शत्रु चतुर है। अब इसमें आप देखेंगे अगर तो पीछे ब्रैकेट में और भी कुछ दिया हुआ है। अगर मैं देखूं तो ये दोनों बात एक सी लग रही है, ये तीनों बात एक सी लग रही हैं, सॉरी ये चारों बात एक सी लग रही हैं, है ना, मेरा मेरा मेरा, लेकिन इनके मतलब अलग है। अब आप देखिए स्टेटमेंट से पीछे क्या है, राम द्वारा कहा गया, राजू द्वारा कहा गया, राम के पिता द्वारा कहा गया, राम की बहन एक के द्वारा कहा गया, इकलौती बहन। अब यहाँ पीछे देखेंगे ना तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये सारी बातें एक ही हैं, ठीक है, बात एक ही पर्सन के लिए बोली जा रही है, इसलिए ये सारे ऑप्शन सही हैं। एक्सपेक्ट करिएगा इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप कोई भी देखिए, डेली मैंने कहा था आप मेरे संग भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब यहाँ पे डी आई दिया हुआ है, उसमें आपको डिव ड्रॉ ड्रॉप कोलसिप एंड पेपअप के बारे में दिया है। ऊपर की लाइन पढ़ लीजिए, निम्न आरेख अध्ययन कीजिए, इकतीस से तैंतीस तक के उत्तर दीजिए, ठीक है, लाखों बोतलों में, ठीक है। अब ये यहाँ पे बात हो रही है इसके बारे में। क्वेश्चन क्या है पहला, पेपअप किस वर्ष में पेपअप की बिक्री सर्वाधिक थी, देख लेते हैं। अब यहाँ पे पेपअप का क्या है, देखिए पेपअप ये है, किस वर्ष में सबसे ज़्यादा दिख रहा है आपको, देखिए यहाँ थर्टी है, थर्टी फाइव है, थर्टी है, ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी कम हो गया, तो इन दोनों में देखें तो यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है। तो इसका ईयर देख लेते हैं थर्टी फाइव का नाइनटीन एटी नाइन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नाइनटीन एटी नाइन। बट यहाँ पे देखें तो यहाँ तो आंसर है ही नहीं, जबकि इसमें पूछा है किस वर्ष में पेपअप की बिक्री सर्वाधिक थी, तो हम फिर इन तीनों में से देखेंगे, ठीक है। उसने ओवरऑल में से नहीं पूछा, तो तीनों में से देखें अगर, तो नाइनटीन नाइन्टी थ्री और नाइन्टी टू में, तो ये हो गया ninety, ninety three and ninety two, तो इन तीनों में तो इसी की ज़्यादा है, तो क्या आंसर आएगा नाइनटीन नाइन्टी। ये ध्यान रखिएगा, इसमें अगर आप ये वाला ऑप्शन करते हैं तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि किस वर्ष में तो ये दिए हुए वर्षों में से पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई अवधि 1988-1993 में किस सॉफ्ट ड्रिंक की औसत वार्षिक बिक्री सर्वाधिक थी, तो देख लेते हैं। ये बात हो रही है नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन एटी एट से 1993 की, तो 1988 यानी यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और किसके बारे में पूछ रहे हैं ये, किस सॉफ्ट ड्रिंक की, ठीक है, कौन सी सॉफ्ट ड्रिंक, तो तीन ही तरह की हैं, देख लेते हैं। सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो किसकी आएगी, देखिए पेपअप की आएगी, ये देखिए आप निकाल लीजिएगा, ठीक है, ट्वेंटी फाइव है वो ट्वेंटी, क्योंकि इसका ग्राफ थर्टी से तीन बार ऊपर रहा है, बाकी में किसी में भी आपको ऐसा नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं बता सकती हूँ कि ये इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, केवल पेपअप हो जाएगा, ठीक है, आप निकाल लेना। इसके बाद में नेक्स्ट को देखें अगर हम, तो यहाँ पे 1989 की तुलना में 1990 की पेपअप की बिक्री में देखिए कितने प्रतिशत की गिरावट आई है। तो इस क्वेश्चन को भी देख के डरना नहीं है, मैं बता देती हूँ। प्रतिशत गिरावट अगर पूछे 1989 और 1990 पेपअप के बारे में क्वेश्चन है। देखिए 35 और 30, अब ये ध्यान रखना ये लैख की बात हो रही है, दोनों में डिफरेंस कितना है, देखिए इन दोनों में 5 लाख का डिफरेंस है, कितने का, 5 लाख का, यानी गिरावट कितनी है, 5 लाख की है यहाँ से यहाँ तक।
अपॉन में कितना करेंगे, इसको करेंगे, इसी को बेस बनाएंगे थर्टी फाइव लाख, ठीक है, इंटू क्या होगा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक। अब ये जीरो तो इससे कट जाएंगे पूरे आपके, ठीक है, और इसे यहाँ से काट देंगे, फाइव सेवन से थर्टी फाइव, सेवन से हंड्रेड को काटेंगे तो ये आपका सेवन वन जा सेवन, ठीक है, थ्री इधर जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर इस तरीके से तो फोर्टीन के आसपास आंसर देख लेते हैं हम, कितना परसेंट हो गया ये, फोर्टीन परसेंट, ठीक है, कितने परसेंट गिरावट आई है, फोर्टीन परसेंट, ठीक है, फोर्टीन परसेंट अप्रोक्स गिरावट आई है। तो जब भी गिरावट या प्लस के बारे में पूछे तो उन दोनों का जो भी डिफरेंस है, और यहाँ देख लेना लाख है, हज़ार है, करोड़ है, उन दोनों को लिख करके उसके नीचे बेस वाला जो नंबर है उसको नीचे लिखना और फिर उसके बाद में इंटू हंड्रेड करके और वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, इन्हें जल्दी जल्दी कर लेते हैं। देखिए report on currency and finance प्रकाशित, ठीक है, तो इसे कौन करता है, इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करती है। नेक्स्ट देख लेते हैं। अब ये देखिए प्रत्येक इसमें संख्या है, ए बी की संख्या प्रत्येक कक्षा द्वारा अर्जित अंक दिए गए हैं, छात्रों की संख्या ये दी गई है और दोनों कक्षाओं के अंकों की संयुक्त औसत पूछी गई है, ठीक है। अब ये वाले क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, आपको सॉल्व करके हमें आंसर बताना है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क, ठीक है। इसके बाद में आपका आईसीटी, आईसीटी संबोधित करता है, ठीक है, तो ये हो गया आपका आईसीटी, ये आया है गाइस, रिपीटेड क्वेश्चन है, इंटरनेशनल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसके बाद में आपका कौन सा कथन सही नहीं है, तो कंप्यूटर देखिए इसके अंदर डिजिटल सिग्नल, ये संख्यात्मक गुणात्मक जानकारी, ठीक है, जिसमें सही नहीं है पूछा है, जानकारी को संधारित करना उपयुक्त सॉफ्टवेयर की जरूरत। अब इसके अंदर आपका आंसर जो सही नहीं है वो हो जाएगा ये वाला, डिजिटल एंड एनालॉग सिग्नल को संधारित करने में समर्थ, ठीक। इसके बाद में आपका आएगा सूचना प्रौद्योगिकी की उपयुक्त परिभाषा कौन सी है, ठीक है, सूचना प्रौद्योगिकी, तो ये आ गया आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, ठीक है। तो इसमें आपका हो जाएगा भिन्न प्रकार की सूचना संग्रहण, पुनः प्राप्ति, संधारित और वितरण के लिए उपयुक्त में लाए गए हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को सूचना प्रौद्योगिकी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा कौन सा कथन सही है, ठीक है, तो वायरस के ऊपर है, तो इसमें आपका हो जाएगा वायरस, देखिए वायरस सॉफ्टवेयर का हिस्सा है, ठीक है, वायरस ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये तो बिल्कुल ही गलत होगा, ना ही इंटरनेट वायरस को फैलने नहीं देता, ऐसा नहीं होगा, तो ये सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट देख लेते हैं हम, कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखा जाए तो एक विषय को सीखने में विद्यार्थी कठिनाई का निदान कंप्यूटर से किया जा सकता है। अगर सॉफ्टवेयर उपलब्ध है तो मनोवैज्ञानिक परीक्षण कंप्यूटर की सहायता से किया जा सकता है। सूचनाओं को समुच्चय का प्रोग्राम कहते हैं। तो ये सब सही हो जाएँगे, ठीक है ना। फोर्टी का आपका डी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखें तो ये भूमंडलीय तापन शीत शीतकाल में और अधिक हो जाता है, तो ये मकर रेखा पे डायरेक्ट क्वेश्चन था। अब देख लेते हैं, मानव पूर्णतः अपने पर्यावरण का उत्पाद है, ठीक है। तो ये मिस सैंपल का कथन है कि, तो अब इसमें देख लेते हैं हम ये है क्या। तो ये है आपका बहु स्वीकृति समवृत्ति है ये। इसके बाद में मानव पर्यावरण संबंधी व्यवहारिक संभववाद का निहितार्थ है कि, अब इसमें हम देख लेते हैं कि कौन सा इसका है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मानव को परिस्थिति का निरीक्षण एवं उसका मूल्यांकन कर संसाधन उपयोग करना चाहिए, ठीक है। अगर आप इनको पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत इजीली ये समझ में आ जाएगा। सिंपल आंसर है, इसलिए मैं इतना टाइम नहीं लगा रही हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं श्रवण के लिए, फुसफुसाहट के लिए, शयन में बाधा, सामान्य बात। तो ऑब्वियसली फुसफुसाहट सबसे लो डेसिबल पे हो रही होगी, यानी इसका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। श्रवण जो होगा वो सुनने के लिए, सुनने का भी आपका क्या हो जाएगा, लो ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आपका जो हो जाएगा, देखिए ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, मैं सीधे ऑप्शन बता देती हूँ, ए वाला हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें ए का तो हो गया आपका वन, फुसफुसाहट के लिए वन डेसिबल, शयन में बाधा सिक्सटी डेसिबल और सामान्य बात थर्टी से फिफ्टी डेसिबल। भारत में वन भूमि का सर्वाधिक ह्रास हुआ है, तो वो हुआ है परिवहन के साधनों के द्वारा, ठीक है। कृषि का यहाँ कोई रोल था ही नहीं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो हुआ है वो परिवहन की वजह से हुआ है, तो फोर्टी फाइव का आपका हो जाएगा सी वाला, ठीक है। अब इसके बाद में हम देख लेते हैं, देखिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी, ठीक है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये आया था आपका 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा लाया गया था। इसके बाद में देख लेते हैं बुनियादी शिक्षा नई तालीम का दूसरा नाम, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा वर्धा शिक्षा योजना, ठीक है। अब बुनियादी शिक्षा नई तालीम का दूसरा नाम हो सकता है अभी फिर से रिपीट हो जाए, ठीक है। तो ये सब सॉल्व करने से आपको बेनिफिट होगा। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का विचार लोकप्रिय बनाया बी आर मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन के द्वारा। हालाँकि ऐसे क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, लेकिन हम पुराने सॉल्व कर रहे हैं तो पूरे सॉल्व करते हैं। भारत में किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता देता है, ठीक है, तो इसका हो जाएगा आपका भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। ये सब काम तो इलेक्शन कमीशन के ही होते हैं। इसके बाद में देख लेते हैं विकासशील देशों में सरकार की बढ़ती हुई भूमिका के लिए कौन सा कारण उत्तरदायी है, ठीक है। तो इसके अंदर अगर हम देखें आंसर आपका हो जाएगा देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। ये देखिए इसमें हो जाएगा आर्थिक नियोजन, लोगों की बढ़ती हुई आकांक्षाएं और निजीकरण। ठीक है, अवधारणा का उदय ये इसका नहीं होगा, तो ये तीनों हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा बी वाला। ठीक है, तो ये मैंने आपको पूरे सेट सॉल्व कराए हैं। ठीक है ना, अब इसमें आपको सॉल्व करके खुद से प्रैक्टिस करनी है। एक बार खुद भी इस सेट को करिएगा तो उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। डेली प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपकी आने वाले जो पेपर है उसमें कमांड बहुत अच्छी होगी और आपको ये समझ में आएगा हर क्वेश्चन रट्टा मार के या फिर आप पूरे टॉपिक कवर करके भी नहीं कर पाएंगे। अगर ऐसा होता तो इस बारी आपके नेट के साथ जेआरएफ हो गई होती। तो आप समझिए कि प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा गाइस, क्योंकि हर किसी के पास में हर चीज़ मुमकिन नहीं है कि वो जाके कोचिंग से सीख सीख सके, है ना। तो हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों के लिए, हर चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है। अच्छे से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए और मेहनत करते रहिए। ठीक है गाइस, तो लगे रहिए और I hope all you are well और कीप स्माइलिंग। हमारे साथ में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।